नमस्कार, स्वागत है आपका स्टूडियो की विशेष रिपोर्ट में। मैं आपके साथ मीनाक्षी आपको लेके आई हूँ सुजानपुर विधानसभा क्षेत्र में। ये कोई विधानसभा क्षेत्र का चुनाव कोई आम चुनाव नहीं रह गया है। यहाँ को, यहाँ की सीट को जो है वो हॉट सीट माना जा रहा है, क्योंकि एक तरफ पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल हैं तो दूसरी तरफ राजेन्द्र राणा जी हैं। आइए हमारे साथ इस वक्त जुड़े हैं राजेन्द्र राणा जी, कांग्रेस प्रत्याशी, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से उनका प्रचार अभियान चल रहा है। राणा जी, आपका पहले HTODAY में स्वागत है। आप बताएंगे कि आप प्रचार कर रहे हैं, क्षेत्र में घूम रहे हैं, किस तरह का लोगों का रुझान आपको मिल रहा है?
धन्यवाद। देखिए, अभी तो चुनावी प्रचार चल रहा है, परंतु मैं तो लगातार पिछले 16 सालों से प्रचार कर रहा हूँ और मैं सुबह से लेकर शाम तक आम जनता के बीच में रहता हूँ, सुख में भी पहुँचता हूँ, दुख में भी पहुँचता हूँ, परंतु लगभग पिछले 20 दिनों से चुनावी प्रचार, पर्टिकुलर चुनाव प्रचार के लिए मैं निकला हूँ और पहले भी मैं लोगों के बीच में रहा हूँ, हर रोज़ मैं लोगों के बीच में रहता हूँ, परंतु अभी जो चुनाव प्रचार में हम लोग निकले हैं, मैंने 2012 में इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ा था। मैंने उस वक्त का भी वो दौर देखा है, वो माहौल देखा है और अब भी मैं 2017 में जब कांग्रेस पार्टी की तरफ से मुझे टिकट दी गई है तो भी मैं चुनाव लड़ रहा हूँ। बीच में मैंने पार्लियामेंट का चुनाव भी लड़का लड़ा है और उसमें भी मैंने माहौल देखा है, परंतु इस बार का जो माहौल है वो सुजानपुर की जो जनता है वो राजेन्द्र राणा के साथ चट्टान की तरह खड़ी हो गई है। कारण उसका ये है कि लोगों का कहना ये है कि जो व्यक्ति हमारी सेवा करता है, हमारा काम करता है, हमारे सुख दुख में खड़ा है और 5 वर्षों में जब सुजानपुर की जनता ने मुझे यहाँ से जो है विधायक बनाकर आशीर्वाद दिया, मैं यहाँ का वाइस चेयरमैन भी रहा स्टेट का, डिजास्टर मैनेजमेंट का, और 5 वर्षों में जो सुजानपुर में एक नई इबारत जो है, एक नया इतिहास जो विकास को लेकर लिखा गया और लोगों की जो सेवा की, व्यक्तिगत तौर पर लोगों के काम किए गए, गरीब बच्चों की जो बेटियां थीं उनकी छपुंजा सौ चालीस बेटियों की शादियों में भी योगदान दिया गया। इसके अलावा 580 महिला मंडल हैं, तो राजेन्द्र राणा ने उनको भी 6 बार सम्मानित किया। आ, इसके अलावा जो गरीब लोग थे लगभग छः, छः हज़ार के करीब उन लोगों की मदद की गई, मेरिटोरियस बच्चे उनकी मदद की गई, अनेकों ऐसे काम किए गए। और राजेन्द्र राणा ने तो कभी किसी की जाति नहीं पूछी, धर्म नहीं पूछा, मजहब नहीं पूछा। राजेन्द्र राणा ने किसी की पार्टी नहीं पूछी, आप किसकी पार्टी है, कौन सी पार्टी है। मैंने तो इंसानियत के नाते लोगों की सेवा की है और मैं ये बात दावे के साथ कह रहा हूँ और मुझे इस बात की खुशी भी है। मैं धन्यवाद भी करता हूँ कि आज सुजानपुर की जनता को जो है आज राजेन्द्र राणा की ज़रूरत पड़ी तो सुजानपुर की जनता भी राजेन्द्र राणा के साथ चट्टान की तरह, जैसे हिमालय पर्वत सामने नजर आ रहा है, उसकी तरह मेरे साथ खड़ी है।
किन मुद्दों को लेकर जो है वो आप जनता के बीच जा रहे हैं?
सुजानपुर जो है ये अपने आप में जो विकास हुआ है वो खुद ब खुद बोल रहा है और वो खुद ब खुद अपना आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा है। मैं जिस गांव में बैठा हूं इस गांव में सड़क नहीं थी, राजेन्द्र राणा ने बनाई। इस गांव में स्कूल जो है वो 10वीं तक का, उसको प्लस टू किया गया। ऊपर वाले गांव में सड़क नहीं थी, वहां बनाई गई। 11 करोड़ का पुल बनाया जा रहा है। यहाँ एक साथ में एक और गांव है मियाणा, उसके लिए सड़क जो है निकाली जा रही है। सुजानपुर में जो है वो एसडीएम का दफ्तर खोला गया, जिसको उस समय मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल थे 2011 में तो उन्होंने उस फ़ाइल जो है उसको एक्सेप्ट नहीं किया था, फेंक दिया था कि भाई दस्तखत करा के थोड़ी एस के दफ्तर मिलते हैं। दस हज़ार लोगों ने दस्तखत करा के दिए थे। आज सुजानपुर में एसडीएम का दफ्तर है, आज सुजानपुर में मिनी सेक्रेटरीट जो है वो निर्माणाधीन है, आज सुजानपुर में जो है सब्जी मंडी बनकर तैयार हो रही है, आज सुजानपुर में जो है पाँच करोड़ की कॉलेज की बिल्डिंग बना के दी, साढ़े तीन करोड़ की आईटीआई भवन बना के दिया, साठ लाख रुपए का जो है पशु हॉस्पिटल बनाया जा रहा है, सिविल हॉस्पिटल बनाया गया। और तो और हिमाचल प्रदेश में एक नया काम शुरू हुआ कि सुजानपुर में साढ़े तीन करोड़ रुपया जो है वो यहाँ के लिए टाउन हॉल जो है स्वीकृत करवाया और उसके लिए पचहत्तर लाख रुपया वो किस्त आ गई है। तो काम गिनाने लगे तो शाम ढल जाएगी, इसलिए मैं कुल मिला के कह सकता हूँ कि सुजानपुर में पाँच वर्षों में माननीय मुख्यमंत्री राजा वीरभद्र जी के आशीर्वाद से लगभग जो मेरे पास सूची है वो 248 करोड़ रुपए की सूची है, जितने इतने काम स्वीकृत हुए हैं, बहुत सारे कंप्लीट हो गए हैं, बहुत सारे जो है वो काम चले हैं और बहुत सारे काम जो है पाइपलाइन में डले हैं।
अगर बात की जाए तो आपके विरोधी कहें या लोग कहें, उनका कहना है कि कभी आप कांग्रेस में होते हैं तो कभी बीजेपी में होते हैं। क्या कहेंगे? पहले आप कांग्रेस में, बीजेपी में भी रहे हैं, अब कांग्रेस में हैं, तो इस बारे में क्या कहेंगे?
मैं अपने उन मित्रों को, मेरे विरोधी नहीं है, मेरे मित्र हैं, मैं उनको एक कहना चाहूँगा कि भाई जब आपके साथ बीजेपी में थे तो राजेंद्र राणा ने आपकी भी डटकर सेवा की, पर जब राजेंद्र राणा ने 2012 में 2007 में कहा कि भाई यहाँ सुजानपुर की जनता चाहती है कि राजेंद्र राणा को जो है चुनाव लड़ाया जाए, तो आपको कौन सा सांप सूंघ गया था? तब तो आप बोले नहीं, तब तो आपने टिकट नहीं दी राजेंद्र राणा को, तब तो बीजेपी ने पूछा नहीं। और जब आपकी भारतीय जनता पार्टी की 2007 में सरकार बनी तो आपकी सरकार थी तो राजेंद्र राणा पर झूठे मामले किसने बनाए, पुलिस का इस्तेमाल किसने किया, किसने राजेंद्र राणा को बदनाम करने की कोशिश की? और 2012 में राजेंद्र राणा अगर 15,000 वोटों से सुजानपुर की जनता ने जताया तो क्या भारतीय जनता पार्टी को ये मालूम नहीं था कि सुजानपुर में कौन काम कर रहा है, जनता किसको चाह रही है? तो क्या इन्होंने आंखों में पट्टी बांध के रखी हुई थी? तो भारतीय जनता पार्टी ने राजेंद्र राणा को कौन सी टिकट दी और टिकट देने के बाद इन्होंने मुझे वहां पर जो है वो ऑनर किया और मैं उनको छोड़कर आ गया। अगर टिकट दी है तो लोकसभा की भी और एमएलए की पिछली बार 2014 में माननीय मुख्यमंत्री राजा वीरभद्र और कांग्रेस पार्टी ने दी और आज भी कांग्रेस पार्टी ने मुझे टिकट दी है। इसलिए कांग्रेस पार्टी ने राजेंद्र राणा का साथ दिया है और भारतीय जनता पार्टी ने राजेंद्र राणा को प्रताड़ित और साथ में जलील करने की कोशिश की है।
छोड़ने की बात आपने की है कि आपने भाजपा को छोड़ा है, तो अगर बात की जाए तो माना जाता है कि जिस वक्त आप भाजपा में थे उस टाइम आप जो हैं वो पूरे मुख्यमंत्री के काफ़ी करीबी थे, तो ऐसा क्या अलग हुआ जिसकी वजह से आपको भाजपा छोड़नी पड़ी?
भाजपा मैंने नहीं छोड़ी, भाजपा से मुझे निकाला गया और मैं धूमल साहब के करीब भी था, परंतु जब रास्ते में कहीं बेटे की तरक्की बेटे की तरक्की जब रुकावट बन जाए तो कहीं ना कहीं भाई दूसरे लोगों की बलि देना पड़ती है। इसलिए राजेंद्र राणा की अगर बलि भी दी गई होगी तो उनके बेटे ने, बेटे के कारण दी गई, उनको बेटे को वो स्टेब्लिश करना चाहते थे। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये पूरा प्रदेश बोलता है, प्रदेश जानता है। कोई बात नहीं, मेरा मेरे उनसे कोई गिला नहीं है। उनको ही उन्होंने अपने बेटे को एस्टेब्लिश करना था और राजेंद्र राणा की बलि देनी थी, कोई बात नहीं, वो अपने बेटे को एस्टेब्लिश किया उन्होंने, करें, मुझे कोई बात नहीं, इसका मुझे कोई गिला नहीं है। आज हम कांग्रेस पार्टी में हैं और कांग्रेस पार्टी राजेंद्र राणा के साथ चट्टान की तरह खड़ी है और मैं कांग्रेस के लिए काम कर रहा हूँ और निश्चित तौर पर जनता का आशीर्वाद राजेंद्र राणा के साथ है। ये तो अट्ठारह अठारह दिसंबर को पता लगेगा कि भाई सुजानपुर की जनता किसके साथ है। निश्चित तौर पर सुजानपुर जो है वो राजेंद्र राणा के साथ है और मैं सुजानपुर की जनता के साथ हूँ।
अगर वहीं राजनीति की बात की जाए तो राजनीति में आप अपना गुरु जो है वो पूरे मुख्यमंत्री जी को मानते हैं, तो क्या लगता है कि अब भी वो आपके गुरु ही हैं?
देखिए, गुरु और चेले की जो चर्चा है, ये तो चर्चा अगर आप महाभारत का इतिहास पढ़ें तो भी लग जाएगा पता। जब गुरु अच्छे थे और चेले भी ठीक थे तब सिलसिला चलता रहा, परंतु जब महाभारत हुआ तो जो गुरु थे द्रोणाचार्य और जिनको भीष्म पितामह कहा जाता था, वो अधर्म के साथ चले गए थे और कौरवों के साथ खड़े हो गए थे और अर्जुन जो है वो पांडवों के भाई थे और जब युद्ध हुआ तो धर्म और अधर्म का हुआ था। ये फैसला तो जनता करती है। वहाँ तो तीर कमान से, तीर कमान से युद्ध हुआ था, यहाँ वोटिंग मशीन में उंगली दबाकर जो है युद्ध होगा और जो जीतेगा वो सुजानपुर की जनता उसका फैसला करेगी।
साथ ही अगर कांग्रेस पार्टी की बात करें तो कांग्रेस में जो मुख्यमंत्री हैं वो भी आपके काफ़ी करीबी हैं। मैं ये जानना चाहूँगी आपसे कि कांग्रेस में मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह द्वारा जितनी भी जो सुजानपुर में जो है घोषणाएं हुई हैं, क्या वो पूरी हुई हैं?
99% इम्प्लीमेंटेशन सुजानपुर में हुई है और आज मुझे नहीं लगता है कि एक आधा काम कोई छूट गया हो गलती से, वरना जो राजा वीरभद्र जी ने घोषणाएं करी वो इम्प्लीमेंट हुई, इनाग्रेशन हुए या थोड़े समय में इनाग्रेशन होंगे। मैं राजा वीरभद्र जी का अपनी तरफ से और सुजानपुर की तमाम जनता की तरफ से, एक एक व्यक्ति की तरफ से उनका धन्यवाद करता हूं कि उन्हें सुजानपुर की जनता को दोनों हाथों से आशीर्वाद दिया और राजेंद्र राणा को भी उन्होंने आशीर्वाद दिया। आज हम और सुजानपुर की जनता राजा वीरभद्र जी के उन जो, जो उन्होंने कर्जा हमारे ऊपर चढ़ाया है उस कर्जे को उतारेंगे।
कौन सी कमियां हैं जो रह गई हैं? आपने बताया कि कुछ हुआ है, कुछ नहीं हुआ है, तो कुछ ऐसा है जो रह गया है और होना ज़रूरी है?
मुझे तो ऐसा लगता है कि प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री राजा वीरभद्र सिंह जी ने एक बार मुझे पूछा छः महीने पहले, जब मैंने उन्हें कहा कि ये काम करने हैं, तो उन्होंने मुझे एक, एक बात ज़रूर कही थी कि काम तो मैंने आपके सारे कर दिए, कुछ अगली बार के लिए भी छोड़ देना था।
कि आपने कोई काम नहीं छोड़ा, परंतु विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नए काम खुद ब खुद आगे आते हैं और जो लोगों की, यहाँ के लोगों की मांगे होंगी, डिमांड्स होंगी और जो काम बच भी गए होंगे, निश्चित तौर पर पाँच साल में वो कम मुकम्मल कर दिए जाएंगे।
इस बार जो है वो धूमल जी को जो है वो चेहरा नहीं दिया गया है और उनका विधानसभा क्षेत्र भी बदल दिया गया है, तो आपको कितना इसका नुकसान या फ़ायदा होगा?
देखिए, मैं तो सुजानपुर का हूँ, सुजानपुर की धरती का बेटा हूँ और नफ़ा और नुकसान तो जनता तय करती है। जहाँ तक धूमल साहब का चेहरा घोषित करने की बात है तो ये तो पूरा प्रदेश जानता है। धूमल साहब इस बात को जानते हैं कि वो पचहत्तर साल का जो उम्र का पड़ाव है उसको मुकम्मल करने वाले हैं। और उनके मोदी साहब ये कहते हैं कि जो पचहत्तर साल का हो गया वो ना तो मुख्यमंत्री बनेगा ना मंत्री बनेगा। और उन्हीं के पार्टी के लोग ये तीसरे दिन स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हम उस चेहरे की तलाश कर रहे हैं जो कम से कम पंद्रह साल पार्टी को दे। तो धूमल साहब का तो अब टाइम थोड़ा सा बच गया है, अब उम्र उनकी पचहत्तर के करीब हो गई है, इसलिए मुख्यमंत्री उनको जो है वो पार्टी या मोदी साहब डिक्लेयर करने वाले नहीं हैं, क्योंकि पार्टियों की अपनी पॉलिसी होती है, तो इसलिए उनका कोई चेहरा नहीं कोई डिक्लेयर हो रहा है और ये उनका अपना इंटरनल मामला है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है।
साथ ही जब भी चुनाव आते हैं तो सुजानपुर विधानसभा क्षेत्र में जो है वो आवारा पशुओं की समस्या को हमेशा चुनावों में भुना जाता है, मुद्दा उठाया जाता है, लेकिन ये मुद्दा बनकर ही रह जाता है। क्या कहेंगे इसके बारे में?
ये माननीय उच्च न्यायालय की तरफ से सभी पंचायतों को निर्देश दिए गए हैं, गवर्नमेंट को निर्देश दिए गए हैं कि हर पंचायत में गौशाला बनाई जाए और ऐसे जो पशु हैं वहाँ पर बांधे जाएं। तो इसकी जो प्रक्रिया वो शुरू हो गई है। बहुत सारी पंचायतें ऐसी हैं जहाँ पर गौशालाएँ बना दी गई हैं और उनको जो ऐसे पशु हैं उनको वहाँ पर बांधा जा रहा है। और इसमें जनता को भी सहयोग देना चाहिए कि ऐसा पशुओं को ना छोड़ें, क्योंकि ये समाज की बात है और निश्चित तौर पर लोगों को जब आवारा पशु आते हैं तो फसलों को बर्बाद करते हैं और लोगों का नुकसान होता है। इसलिए समाज को भी इसमें योगदान देना पड़ेगा और सरकार भी इसमें योगदान दे रही है। सरकार ने तो यहाँ तक को कंटीली तार जो है उसको 80 परसेंट सब्सिडी देने का जो फैसला लिया था, उससे भी किसानों को फ़ायदा पहुंचा है। 20 परसेंट अपना डाल के 80 परसेंट जो है वो सरकार जो है वो आ, उसमें सब्सिडी देती है, उससे भी लोगों को फ़ायदा हुआ है।
साथ ही 2012 में आपने निर्दलीय चुनाव लड़ा था जिसमें आप जीते भी थे और उसके बाद आपने जो है वो अपने पद से इस्तीफ़ा दिया था। उसके बाद आपकी धर्मपत्नी उन्होंने चुनाव लड़ा था एमएलए का, लेकिन वो जीत नहीं पाए थे। तो आपको क्या लगता है, उसके बाद आपने कांग्रेस ज्वाइन की थी, आपको क्या लगता है कि कांग्रेस ज्वाइन करने का फैसला आपका सही था?
देखिए, राजेन्द्र राणा का जो 2012 में निर्दलीय चुनाव लड़ना और जनता द्वारा चुनाव जताना, और वो भी लग उसमें जो नेट जो मार्जिन मार्जिन था, उसका जो फासला था, वो चौदह हज़ार एक सौ छियासठ मतों का था। स्वाभाविक है कि लोगों की उम्मीदें भी उतनी बड़ी थी और सरकार भी राजा साहब की थी। तो राजा साहब के साथ मिलकर उनका हाथ पकड़कर जो जो उन्होंने कहा हमने किया। और जब भी मैंने रिज़ाइन की, जब मैंने रिज़ाइन किया तो भी मैंने उनसे ये वायदा लिया था कि भाई सुजानपुर की जनता ने बहुत सारे वोटों से मुझे जताया है, उनके काम नहीं रुकने चाहिए। मेरा जो मकसद था, मेरा जो ध्येय था, मेरा लक्ष्य था कि सुजानपुर को विकसित करना। और आज आप सर्वे करो, एक एक बच्चे से पूछो, मैं अपने मिशन में, अपने काम में मैं सफल हुआ हूँ और जितनी मैंने उम्मीद की थी कहीं उससे ज़्यादा सुजानपुर में काम हुए। और आज सुजानपुर जो है वो हिमाचल प्रदेश में पहले पायदान पर हो चाहे ना हो, अट्ठासठ चुनाव क्षेत्रों में अगर सबसे कहीं ज़्यादा विकास हुआ है तो पहले पर ही नहीं तो दूसरे स्थान पर सुजानपुर का नाम लिया जाता है।
एक छोटा सा प्रश्न है लेकिन है बहुत बड़ा। मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जब आप भाजपा में थे तब आप पूर्व मुख्यमंत्री के करीबी थे और अब कांग्रेस में हैं तो आप मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के करीबी हैं, तो इसका क्या राज है?
देखिए, ये बहुत बड़ा राज है। मुझे लगता है कि अगर प्रेम कुमार धूमल के साथ रहे तो अगर मैं करीबी रहा हूँ तो शायद कोई ना कोई गुण तो होंगे। मेरा चेहरा अच्छा होगा, मेरी बातचीत अच्छी होगी, मेरा काम अच्छा होगा। और स्वाभाविक है कि पूरा प्रदेश इस बात को जानता है कि राजेन्द्र राणा एक सामाजिक व्यक्ति है। मैं कर्म में विश्वास रखता हूँ, मैं मानवता की, इंसानियत की सेवा में विश्वास रखता हूँ। और जब आदमी का कर्म ठीक होता है तो उसको सारे लोग पसंद करते हैं। आज फिर मैं ये कह रहा हूँ कि राजा साहब मुझे बहुत पसंद करते हैं, पर धूमल साहब भी पसंद करते हैं। जिस दिन मैंने नॉमिनेशन किया है और नॉमिनेशन करके जैसे मैं बाहर निकला तो मुझे धूमल साहब मिले। उम्र में भी बड़े हैं, पचहत्तर के करीब उनकी उम्र है, और मैं उनके पैर छूकर आशीर्वाद लिया। मैं क्या धूमल साहब, आपकी तो रिटायरमेंट की एज आ गई है, हमने तो अभी पच्चीस साल और सेवा करनी है, इसलिए मुझे आशीर्वाद दे दो। और उन्होंने आशीर्वाद दोनों हाथों से मुझे दिया है और विजय श्री का भी आशीर्वाद उन्होंने दिया है। स्वाभाविक है वो मुझे चाहते हैं, इसलिए विजय श्री तो राजेंद्र राणा की ही होगी।
अगर आप यहाँ से एमएलए बनते हैं तो क्या प्राथमिकताएँ रहेंगी आपकी?
अगर नहीं है जी, यहाँ से एमएलए बनेंगे और डट कर जनता की सेवा करेंगे। पहले भी कोई कमी नहीं रखी है और स्वाभाविक है कि जनता आशीर्वाद दे रही है, तो जो जो लोगों की डिमांडें होंगी, जो जो लोग चाहेंगे, मेरे काम वही होते हैं जो जनता चाहती है। जनता जो चाहेगी वही काम होंगे और दुनिया में कोई ऐसा काम नहीं है जो असंभव है। ये जो असंभव शब्द है ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो उसमें शब्द आता है कि भाई काम लेके जाते हैं असंभव, और जब कांग्रेस की सरकार आती है तो सब कुछ संभव हो जाता है। यही तो लोग समझना समझने की ज़रूरत है कि लोग समझ रहे हैं कि भाई कांग्रेस की सरकार में सब संभव हो जाता है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में सब असंभव होता है। इसलिए लोगों तो लोगों को तो काम करने वाले लोग चाहिए।
अपनी जीत का पूरा दावा कर रहे हैं आप?
देखिए, मैं दावा इसलिए कर रहा हूँ कि सुजानपुर की जनता मुझे जिताने का दावा कर रही है, मैं जनता के दम पर अपनी जीत का दावा कर रहा हूँ।
शुक्रिया राणा जी, आपने हमसे बात की। आपने देखा कि सुजानपुर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी राजेन्द्र राणा जी ने हमसे बात की और उन्होंने पूरा दावा किया है कि सुजानपुर की जनता इस बार उनको जिताएगी। लेकिन देखना ये होगा कि सुजानपुर की जनता इस हॉट सीट पर किसको जिताती है और किसको सुजानपुर का एमएलए या सुजानपुर के लोग जो है मुख्यमंत्री देते हैं। कैमरामैन सुमित के साथ मीनाक्षी, एस टुडे, हमीरपुर।